नमस्कार दोस्तों, मैं सोनिया, SoniyakiRasoi में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियोस, मेरी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही मुझे सपोर्ट करने के लिए अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ वीडियो शेयर ज़रूर करें और मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके उसके लिए बेल आइकन प्रेस तो ज़रूर करें। चलिए आज की रेसिपी के लिए अपनी किचन की ओर चलते हैं। आज की रेसिपी बहुत ही टेस्टी और यूनिक तरीके से बनाना बताऊंगी, इसके लिए आप वीडियो पूरा ज़रूर देखें। सबसे पहले यहाँ मैंने गैस ऑन कर लिया है। अब यहाँ कोयला ले ली है या तो चारकोल। अब इन्हें गैस में इस तरह से एक स्ट्रेनर रख ले और इस तरह से हमें कोयले को जला लेना है। आप चाहें तो यहाँ चिमटा जिससे रोटी बनाते हैं उससे भी इसमें पकड़ के उसे जला सकते हैं। अब एक तरफ मैंने यहाँ गुनगुना पानी किया है, गुनगुना इतना कि हम उसे छू सकें। ये पानी हमें पहले ही गर्म करके रखना है। अब साथ ही यहाँ एक बाउल जिसमें हमें पानी बनाना है उसमें एक प्लेट या कटोरी रख दें। अब जो कोयला हमने जला के रखा था उसे अब इसमें रेड चिली पाउडर, साथ ही थोड़ी सी हींग। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें हल्के से धुआं उठने लगे हैं। अब इसके धुआं और बढ़ाने के लिए इसमें दो या तीन ड्रॉप घी या तेल ले सकते हैं। इससे देखिए बहुत ही अच्छा धुआं उठने लगा है। अब इसे कवर कर दें। अब धुआं इसमें बाउल में अच्छे से भरने दें जब तक कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। देखिए इसमें धुआं अच्छे से भर चुका है। अब प्लेट हटा लें और बहुत जल्दी से ही इसमें हमें जो हमने गुनगुना पानी करके रखा था वो डाल देना है और वापस से कवर कर लेना है ताकि धुएं का फ्लेवर हमारे पानी में आ जाए। अब वापस से हट-, ढक्कन हटा के जो हमने कोयले वाली प्लेट थी उससे वापस से फिर से रख देंगे। अब इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ताकि जो भी और फ्लेवर है अच्छे से आ जाए। देखिए इस तरह से पाँच मिनट के बाद प्लेट वापस से बाहर निकाल ले। आइए अब इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। कुछ मसालों में सबसे पहले वन टेबल स्पून नमक, साथ ही one tablespoon red chilli powder, साथ ही यहाँ पीली सरसों। अगर आपके पास ये पीली सरसों या राई की दाल ना हो तो आप नॉर्मल जो राई की राई रहती घर में जिससे हम छौंका लगाते उसे मिक्सर जार में डालकर पीस लें और ऐसे ही उसमें डालकर यूज़ कर सकते हैं, और साथ में थोड़ी सी हींग। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें और हमें आठ से दस घंटे के लिए इन्हें ऐसे ही छोड़ देना है।
अब आठ से दस घंटे के बाद आइए अब बड़ा बनाने की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने हाफ कप मूंग की दाल को पानी में भिगा दिया था। देखो यह अच्छे से भीग चुका है और टूट रहे हैं। अब इन्हें हमें एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेना। सारा पानी अलग कर लें और मिक्सर जार में डालकर इन्हें हमें पीस लेना है। अब हमें दाल को एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। पल्स मोड में चलाते हुए इन्हें हल्का सा दरदरा पेस्ट ही रखना है। देखिए इस तरह से हमें दरदरा पेस्ट ही बनाना है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपने सुबह कांजी का पानी बनाया है तो कम से कम शाम को ये वड़ा बना के उसमें डाल सकते हैं। देखिए अब इस साथ ही इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा लेंगे। इससे हमारे वड़े बहुत ही अच्छे फूलेंगे और साथ ही बाइंडिंग का भी काम करेंगे। थोड़ी सी हींग और थोड़ी सी नमक, क्योंकि नमक हमने वड़ा में भी डाल, वड़ा के पानी में भी डाला है, इसमें भी नमक डाल रहे हैं तो थोड़ा नमक हिसाब से ही डालें। अब अच्छे से हमें इसे पाँच से छः मिनट के लिए इस तरह से मिक्सचर से फेंट लेना है। ऐसे ही फेंटते रहेंगे, एकदम से ये फ्लफ़ी हो जाएगा और हल्का हो जाएगा जब तक हमें इसे इसी तरह से फेंटते रहना है। इसके लिए पाँच से छः मिनट के लिए ज़रूर फेंटें, इससे बड़े बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। अब साथ ही इसमें एक चम्मच गरम तेल डालेंगे। वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक एक मिनट के लिए वापस से फिर फेंट लेंगे। देखिए अच्छे से यह फेंट चुके हैं। अब अब एक तरफ यहाँ मैंने तेल गरम करने रख दिया था। तेल भी हल्का गरम ही करना है हमें, तेल भी बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। बस अब हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लें और वड़ा बना लें। और गैस का फ्लेम भी हमें स्लो ही रखना है। इस तरह से जितने आपके पैन में आए उतने वड़ा एक साथ आप फ्राई कर सकते हैं। और हमें जब तक ये वड़ा फूल कर अपने आप ही ऊपर ना आ जाए तब तक इसमें बिल्कुल भी हमें चम्मच नहीं चलाना है। आप इस रेसिपी को होली या दिवाली में स्पेशली हम तो ज़रूर ही बना के खाते हैं और हमारे यहाँ ये ज़रूर ही बनता है। और खाने के लिए तो बहुत ही टेस्टी बनता है और पेट के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। होली में अक्सर ऐसा होता है कि हम बहुत हैवी खाना खा लेते हैं, तो ये उसके बाद ये वड़ा का पानी और वड़ा खाने से हाजमे के काम भी आता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार इस बार आप इस रेसिपी को होली में ट्राई ज़रूर करें। देखिए वड़ा भी हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। आइए अब इन्हें तेल से बाहर निकाल लेंगे और सारे तेल को अच्छे से बाहर निकाल कर अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए इस तरह से सभी बड़े को मैंने बाहर निकाल लिया है। अब एक प्लेट में रख लेंगे। अब जो हमने पानी तैयार किया था आइए उसे देख लेते हैं। देखिए पानी आठ से दस घंटे के बाद यहाँ मैंने पानी सुबह तैयार किया था और शाम को मैंने इसमें वड़ा का तैयारी कर लिया था। तो शाम को मैंने इसे वड़ा आठ से दस घंटे के लिए पानी को रख दिया था। अब देखिए वड़ा को इसमें डाल दें और अच्छे से इन्हें मिक्स कर लें। अब वापस से हमें इसमें थोड़ी सी मैंने यहाँ बूंदी डाल दी। बूंदी से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और दिखने में भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। अब इसे ढक्कन लगाकर वापस से हमें ओवरनाइट के लिए फिर से छोड़ देना है। उसके बाद हमारे पानी भी हल्के से खट्टे हो जाएंगे और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेंगे और बड़ा भी अच्छे से अंदर तक सोख हो जाएगा। अब वापस से देखिए मैंने यहाँ पूरा एक दिन इसे रख दे, उसके बाद इसे सर्व करें। आइए अब इसे आपको एक बाउल में मैंने सर्व करके दिखा दी। साथ ही ये पानी बहुत ही पीने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है, हमारे हाजमे के लिए बहुत ही अच्छी है। आप एक बार इस रेसिपी को मेरे तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखें। अब इस बाउल जब भी हम बाउल में सर्व करें उसमें अच्छे से धनिया पत्ती और ऊपर से काला नमक डालकर हमें सर्व करना है। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ धनिया पत्ती भी डाल दी और दिखने में तो यह बहुत ही अच्छी लग रही है। आप इस होली इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। हम फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।